हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको CRPF Paramedical Staff Trade Safai Karamchari से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस एमसीक्यू के जरिए कराने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो का आठवां पार्ट है। अगर आपने इससे पहली वीडियोस को अभी तक, जो हमारी एमसीक्यू वाली वीडियोस हैं, इससे पहली वीडियोस को अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप उन सभी वीडियो को भी देख सकते हैं। उन सभी वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप उन सभी वीडियो को एक बार जरूर देखें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Education person को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया, जो हमारा सफाई कर्मचारी से रिलेटेड एक टेलीग्राम ग्रुप है, अगर आपने अभी तक उसको ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप आसानी से उस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों देख लेते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, झाड़ू के प्रकार कौन-कौन से हैं? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसमें से आपको बताना है कि इनमें से झाड़ू के प्रकार कौन-कौन से हैं। हमारा ऑप्शन ए नारियल की सीख की झाड़ू, ऑप्शन बी है ताड़ के पत्ते की झाड़ू, ऑप्शन सी है हमारी सिर की झाड़ू, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। दोस्तों अगर आपका इसको राइट आंसर पता है तो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं, इसका राइट आंसर हमें टिक करें। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी मतलब उपरोक्त सभी, नारियल की झाड़ू, नारियल के सीख की झाड़ू, ताड़पत्र के पत्ते की झाड़ू और सिर की झाड़ू, ये तीनों झाड़ू हैं, तीनों झाड़ू होती हैं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ई कचरे ई वेस्ट का कारण है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दे दिए गए हैं, जिसमें है ऑप्शन ए सीसा, option B cadmium, option C है बेरिलियम या ब्रो ब्रोमाइट्स ज्वालामंदक, या फिर ऑप्शन डी ऊपर के सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें इसका राइट आंसर टिक करें और कमेंट में इसका राइट आंसर जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, option C beryllium या ब्रोमाइट्स ज्वालामंदक, ये जो हमारा ई कचरा है, ई वेस्ट का कारण तत्व होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, मर्क्यूरी किस प्रकार का कचरा है? तो हमारे ऑप्शन हैं ऑप्शन ए ई कचरा, ऑप्शन बी जैविक कचरा, ऑप्शन सी अजैविक कचरा, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो भी है उसको टिक करें और हमें इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों ये जो हमारी मर्क्यूरी होती है ये ई कचरा होती है। तो ई कचरा किसमें दिया गया? तो ऑप्शन ए में आपका ई कचरा दिया गया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए ई कचरा राइट आंसर हो जाएगा। ये हमारा मर्क्यूरी ई कचरा वेस्ट, ई वेस्ट या इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ई कचरे या फिर ई वेस्ट का विश्व में मुख्य योगदान करता है? तो हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए रेफ्रिजरेटर, फ्रीजर और वॉशिंग मशीन और डिश वॉश डिश वॉशर। तो हमारा ऑप्शन बी है छोटे घरेलू उपकरण, टोस्टर, कॉफ़ी निर्माता, लोहा, या फिर ऑप्शन सी हमारा कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप, प्रिंटर, या फिर ऑप्शन डी हमारे ऊपर के सभी। दोस्तों अगर इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो इसका राइट आंसर टिक करें और कमेंट में इसका राइट आंसर जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के ये सभी ई वेस्ट इलेक्ट्रॉनिक ई वेस्ट का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कचरा होता है। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में जैसे refrigerator, fridge, washing machine, mobile, laptop, printer और घरेलू के जो हमारे छोटे छोटे उपकरण होते हैं जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स में आते हैं वो सभी ई वेस्ट या फिर इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट ई कचरे होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, नारियल की सीख की झाड़ू किसकी सफाई में काम आती है? तो इसके ऑप्शंस होंगे, ऑप्शन ए पक्के एवं कठोर फर्श की सफाई में, ऑप्शन बी है चिकने फर्शों की सफाई में, ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों दोनों की सफाई में, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं, इसका राइट आंसर टिक करें। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पक्के एवं कठोर फर्श के लिए हम सीख की झाड़ू का इस्तेमाल करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, फूल की झाड़ू किसकी सफाई में काम आती है? तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस दिए हैं जिसमें से पूछा गया है कि फूल की झाड़ू किसकी सफाई में काम आती है। चार ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर चूज करना होगा। देख लेते हैं इसके ऑप्शन। ऑप्शन है पक्के एवं कठोर फर्श की सफाई में, ऑप्शन बी है चिकने फर्श की सफाई में, ऑप्शन डी है उपरोक्त दोनों की सफाई में, या फिर ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं, मतलब किसी की भी सफाई में इनमें से काम नहीं आती है फूल की झाड़ू। दोस्तों अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। देखते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में दिया गया है चिकने फर्श की सफाई में फूल झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों झाड़ू से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं आप उनको अच्छे से रट लीजिए, क्योंकि ये रिटन एग्जाम में कई बार पूछ लिए गए हैं और आपके ट्रेड टेस्ट में झाड़ू से रिलेटेड क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट आना ही आना है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिरकी की झाड़ू किसकी सफाई में काम आती है? तो दोस्तों आपके सामने ऑप्शंस दे दिए गए हैं। ऑप्शन ए पक्के एवं कठोर फर्श, ऑप्शन बी है चिकने फर्शों की सफाई में, ऑप्शन सी है कच्चे फर्श की सफाई में, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से किसी की भी सफाई में सिरकी झाड़ू इस्तेमाल नहीं की जाती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो इसका राइट आंसर टिक करें और कमेंट में जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कच्चे फर्श की सफाई में हम सिरकी झाड़ू का इस्तेमाल करते हैं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, पोछा किसकी सफाई में काम आता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं, जिसमें से पूछा गया कि पोछा किसकी सफाई में काम आता है। इन चार ऑप्शंस में थे ऑप्शंस में से आपको इसका राइट आंसर टिक करना होगा। देख लेते हैं इसके ऑप्शंस। ऑप्शन ए पक्के एवं कठोर फर्श को साफ करने में, चिकने फर्श को साफ करने में, ऑप्शन सी आपका कच्चे फर्श को साफ करने में, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर टिक करें और कमेंट के जरिए इसका राइट आंसर हमें जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चिकने फर्श को साफ करने के लिए हम पोछा का इस्तेमाल करते हैं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, झाड़न किसकी सफाई में काम आता है? तो आपके सामने चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं। ऑप्शन ए पक्के एवं कठोर फर्श की सफाई में, ऑप्शन बी है चिकने फर्शों की सफाई में, ऑप्शन सी है चमकदार फर्नीचर की सफाई में, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको राइट आंसर टिक करना है कि झाड़न किसकी सफाई में काम आता है। तो इसमें से जो भी आपको राइट आंसर लगता है तो उसको राइट आंसर को टिक करें और कमेंट के जरिए इसका राइट आंसर हमें जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चमकदार फर्नीचर की सफाई करने के लिए हम झाड़न का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सेमोए का चमड़ा किसकी सफाई में काम आता है? तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं। ऑप्शन ए कांच की सफाई में, ऑप्शन बी है चांदी, ऑप्शन सी है पॉलिशदार धातु, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि सेमोए का चमड़ा जो होता है ये किसकी सफाई करने के लिए काम में लिया जाता है। दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें कमेंट में इसका राइट आंसर जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हमारे सेमों का चमड़ा होता है ये पॉलिशदार धातुओं को साफ करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आपने हमारी हाउसकीपिंग से रिलेटेड केमिकल्स वाली वीडियोज़ को अभी तक नहीं देखा तो आप उन सभी वीडियो को भी देख सकते हैं। उन सभी वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या फिर हम आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर जाकर विजिट करके प्ले लिस्ट के जरिए भी आप, आप Trade सफाई कर्मचारी से रिलेटेड सभी प्रकार के केमिकल्स, डस्टबिन्स, टूल्स एवं जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन है, सफाई के उपकरण कौन-कौन से हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए साबुन, ऑप्शन बी अम्ल, ऑप्शन सी क्षारीय पदार्थ, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसमें पूछा गया कि सफाई के उपकरण इनमें से कौन-कौन से होते हैं। दोस्तों अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये तीनों साबुन, अम्ल एवं क्षारीय पदार्थ सफाई के उपकरण होते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषाक्त तत्व ई वेस्ट में पाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन हैं option A mercury, option B cadmium, option C है बेरिलियम या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि ई वेस्ट कचरे में कौन से विषाक्त तत्व पाए जाते हैं। अगर आपको पता है, अगर आपने हमारी पहली वीडियोज को देखा तो इसका राइट आंसर आप दे पाओगे। अगर आपको इसका राइट आंसर पता तो इसका राइट आंसर टिक करें और कमेंट में इसका राइट आंसर हमें जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मरकरी, कैडमियम एवं बेरिलियम, ये तीनों ई वेस्ट कचरे के विषाक्त तत्व होते हैं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषाक्त तत्व ई वेस्ट में पाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन हैं option A poly, option B oxide, option C beryllium या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। दोस्तों इसमें पूछा गया है कि ई वेस्ट कचरे में इनमें से कौन सा विषाक्त तत्व पाया जाता है। अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, पॉली, ऑक्साइड एवं बेरिलियम, ये तीनों विषाक्त तत्व ई वेस्ट कचरे में पाए जाते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषाक्त तत्व ई वेस्ट में पाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन हैं option A vinyl chloride, option B है बेरिलियम, ऑप्शन सी हो गया ब्रोमीन या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें कमेंट में इसका राइट आंसर जरूर बताएं। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो इसमें भी यही पूछा गया है कि ई वेस्ट में इनमें से कौन सा विषाक्त तत्व पाया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option D vinyl chloride, beryllium and bromine, ये तीनों विषाक्त तत्व ई वेस्ट कचरे, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कचरे में पाए जाते हैं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ई वेस्ट में पाए जाने विष पाए जाने वाले विषाक्त पदार्थ एवं मानव पर पड़ने वाले कुप्रभाव कौन कौन से हैं? दोस्तों इसमें पूछा गया है कि ई वेस्ट में विषाक्त तत्व जो भी पाए जाते हैं उनसे मानव प्रभाव पर, मानव शरीर पर क्या क्या कुप्रभाव पड़ता है। तो आपके सामने ऑप्शंस दे दिए गए हैं। ऑप्शन ए फेफड़े का कैंसर, ऑप्शन बी है डीएनए की क्षति, ऑप्शन सी है ब्रेन की बीमारी या फिर ऑप्शन डी इन सॉरी उपरोक्त सभी। दोस्तों अगर आपको पता है कि ई वेस्ट कचरे के विषाक्त तत्व से मानव शरीर को कौन कौन सी हानि होती है या फिर इनमें से कौन सा इसका राइट आंसर होगा तो आप हमें कमेंट में इसका राइट आंसर जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, फेफड़े का कैंसर, डीएनए की क्षति और ब्रेन को बी, ब्रेन की बीमारी, ये ई वेस्ट कचरे से मानव शरीर के सॉरी मानव शरीर पर कुप्रभाव डालते हैं। देख लेते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पीसी या टीवी का सबसे मूल्यवान हिस्सा होता है? तो हमारे ऑप्शन हैं option A cathode ray tube में लेड, ऑप्शन बी है सर्किट बोर्ड जिसमें चांदी और सोना होता है, ऑप्शन सी है कैथोड योक में कॉपर या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्किट बोर्ड जिसमें चांदी और सोना होता है, ये पीसी और टीवी का सबसे मूल्यवान हिस्सा होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, ई कचरे या फिर ई वेस्ट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं जिसमें से आपको ई कचरे या ई वेस्ट के बारे में सही कथन का चयन करना होगा। देख लेते हैं इसके ऑप्शन। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को जलाने से विषैली गैस उत्पन्न होती है। ऑप्शन बी आपको ई वेस्ट या इलेक्ट्रॉनिक कचरा यानी मोटे तौर पर फेंके हुए, बचे हुए, टूटे हुए, समय के साथ बेकार हो चुके इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रो सॉरी इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण, या फिर ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी इन ऊपर के ऑप्शंस में से कोई नहीं, मतलब उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता तो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। दोस्तों ई वेस्ट कचरे से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने आपको पीछे कराए, तो इसका राइट आंसर मैं चाहता हूं कि आप सभी बच्चे स्टूडेंट्स जो है इसका राइट आंसर करेक्ट देंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को जलाने से एक सौ एक तो विषैली गैस उत्पन्न होती है, और हमारा ऑप्शन बी में दिया गया ई वेस्ट कचरा, मतलब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कचरा जो भी आमतौर पर खराब हो जाता है, जो भी होता है, इन सभी को, ये सभी जो होता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में ये सब कचरे आते हैं। तो इसका राइट आंसर ए और बी दोनों होते हैं, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को जलाने से कौन सी विषैली गैस उत्पन्न होती है? तो हमारे सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, option A carcinogens dibenzo, option B है TBD sorry TCDD, option C है न्यूरोटॉक्सिन्स, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। दोस्तों इस क्वेश्चन में पूछा गया कि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट ई कचरा जो होता है हमारा, इसको जलाने से इनमें से कौन सी गैस उत्पन्न होती है। अगर इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी गैस ये ई वेस्ट कचरे को जलाने से उत्पन्न होती है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ई वेस्ट में पाए जाने वाले विषाक्त पदार्थ एवं मानव पर पड़ने वाले कुप्रभाव कौन कौन से हैं? तो हमारे ऑप्शंस दिए गए हैं, ऑप्शन ए फेफड़े का कैंसर, ऑप्शन बी है हैजा, ऑप्शन सी पैचिस, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। दोस्तों इसका राइट आंसर आप हमें लगता है कि जरूर करेक्ट देंगे क्योंकि ये क्वेश्चन हमने अभी आपको कराया। तो देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर, अगर आपको पता तो हमें इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ई वेस्ट विषाक्त पदार्थ जो मानव प्रभाव मानव शरीर पर क्या कुप्रभाव पड़ता है, तो इससे फेफड़े का कैंसर मानव शरीर में हो सकता है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश प्रतिवर्ष सबसे अधिक ई वेस्ट पैदा करता है? दोस्तों आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, option A Bharat, option B है चीन, ऑप्शन सी है संयुक्त राज्य अमेरिका, या फिर ऑप्शन डी फ्रांस। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि इन चारों देशों में से वो कौन सा देश है जो सबसे ज्यादा प्रति वर्ष ई वेस्ट मतलब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कचरा उत्पन्न करता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो हमें इसका राइट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में आप दिया गया आपका चीन। चीन जो है ये हमारा सबसे ज्यादा ई वेस्ट कचरा उत्पन्न करता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा जो हमारा विश्व है यहाँ पर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ जो होती है यहाँ पर तैयार की जाती है, इसलिए ये इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट सबसे ज़्यादा जो हमारे चीन से उत्पन्न होता है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको सफाई कर्मचारी से रिलेटेड टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको कराए हैं, तो आप इस वीडियो को एक बार जरूर देखें। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।